नमो टस्य भगवतो अराटो सम्मा सम्मुदस्य वहां भगवान अराट सम्मेक सम्मुदलाई साधर वोंडनना नमस्कार आदर्ने दर्शकमान भावरू बोडी टेलिविजन बाट नियमेत रुपा प्रसारण हुदय आहिरे को येस अंगुतर निकाय को आज हमी 69 एपसोड मा आइफिके गाचं भगवान बुद्ध को बचन संग्रहित त्रिपितक को पहिलो पीतक शुत्र पीतक को पांच वटा निकाय मा दे चवठो निकाय जसलाइ अंगुतर निकाय भणेर भनी हो तिसको चर्चा हमी लिए घरदय आई रहे का थियूं रए यो अंगुतर निकाय मा एक घारवटा निपात हरू बहै को को रा यहांलाई मैले निवेदन गरें रत्यो एगारवट निपात मद्दे पहिलो निपात लाई एकक निपात भणेर नाम दीएको छा अर्थात भगवान बुधले भन्नुभायको उपदे शिक्षा लाई यवटा यवटा विशेकु रूपमा लियेको शिक्षा लाई संग्रह गरेर एककनी पात भणेर नामा करन गरेर राख्येकु छा आदर निदर्शक मान बावर एसमा जम्मा 20 वटा बर्ग हरु छन रत्यसमद्दे हमी स्वरों बर्ग को बारेमा चर्चा गर दैथियों यक डम्म पाली भनेर भनियेको छा यह स्वरों बर्ग यक डम्म पाली मा जम्मा 70 वटा शुत्र हरु राख्येका चन रती 70 वटा शुत्र लाई पनी 4 वटा संभुह मा बाढ भीयेको छा र चौठो सम्मुह जस्मा 44 सुत्र हरू रहे को मा गय को इपिस्वर्द मा मैले तिवो चौठो सम्मुह को सुत्र नंबर 33, 34, 35 को विशे मा यारलाई कही जानकारी गरायको थी र तियो सुत्र मा क्य बहनियको छा भगवान बुढळले गरायको जो प्राणी हरू पशू पंचिको रूपमा जन्मियका चन अरबा कित पतंग को रूपमा जन्मियका चन तिसलाई तिरस्चीन बहनेर भनीं चा अरबा तिन हरो मनुष्य भाहरा जन्मीने हरो देरहने कम हुँचन जब की तियो पशुपंची बाट, पशुपंची अठपा कीर पंट पटंग भायरेने जन्मन चन धेराई अठपा नर्क मा उट्पन उने देराई हुंचन अठपा प्रेटियोनी मा जन्मने देराई हुंचन भनिय को कुरा मैं लें गय को एपिशोड मा यहां लाई जानकारी गराएं रादरने डर्शक मान भाबरू यहां नरक को कुरा, स्वर्ग को कुरा, देवलोग को कुरा हरू आउंदा खिरी यहां लाई धेरेलाई थब जिग्यासा पने लागना सक्छा अठवा यह परमपरा गट कुरा हो यह जुन जसले पनी यह श्वर्ग नरक को माते कुरा गर चा जुन की आमले देखे कोई छाई न भन्ने देरेको बनाई चा रा इत्यु विचार गरनू एक हट मा स्वाभाई गी पनी हो किना हमले श्वर्ग नरक तर मने प्रत्यक्षी रूप मा देखेगा चाई नूं तर गई को एपिसोड मा पनी मैंले श्वर्ग नरक को कही उधारन देखु थी जब जब हमरो सब मन मा रामरा भावना हरो उटपन होंचन हमरो मन खोसी रा शुखि को अनलभव जाहितने बेला हुँँच ते बेला हमले स्वर्ग न आननद को अनलभव गड़यका हुँच भन्ये कुरा बिबिन साहक्त हर्मा पनी उल्लेख भागा चन तपहु हमली हमले पनी अनलभव गर्यका हुण पर छी तेटी बेला को जुन आनन्द होनी हो, जुन शुखा होनी हो, तियो शुखलाई कुनाई कुरामा पनी दाजना सक्किन दाइना बने पची तियो स्वर्गी आननन्द हम लेते अनुभब गरे काई होंता जब हमरो मनमा दुरभावना हरो उटपन्न होंचन, रीश उटपन्न होंच, इर्षय उटपन्न होंच तेटी बेला हमी कुन्नाई हालत मा पनी सुखी होना सक्किन बड़ तेटी बेला जुन मन को अबस्ता होंच, तेवोडा दयनी अबस्ताओ ते ओड़ा दुरगटिको अबस्थाओ ते ओड़ा नरामर अबस्थितिको अबस्थाओ और तेसरी प्रतेक्छी रूपमा हामी आपहिले तेस्तो नरामर अबस्थाहरूलाई अनुभब गरने बेलामा तेलाई नारकिये अनुभब भनेर पनी भनींचा नारखिये स्ठीटिवनी भनिनच और अरकु कुरा यहां जानकारिगारणु पर दखेरी मानी सरुले देरही परकार का डुख पाई रेका हुन्चन पौटिक रूपमा, सारेरिक रूपमा, और कथिपए केस पुराहर मा, आर्थिक रूपमा पनी मानी सहरूले दुख़ पाई रखेगा हुँचन और तेस्ट अबस्था लाई तुलना गर दाखेरी, त्यो अबस्था भगने मानी सहरूले बटाउंदाखेरी मेरो जीवन नारकिये जीवन जस्तो छा, मत नरकमा बस्यकों जस्तो छा, आधी इत्यादी त्यो भावना हरू पहिंचन और विदेश मा रूजगारी का लागी जाने हरू, यहटाई कथामा बीस पच्ची स्तिह जाना शुटनू परनी हुँच खाने लाउने को ठ्यकान हुँदाईन, दीन को अठारा विस गंडा काम गरनी हुँच त्यस्तो बेलाको अनुभव लाई, उनहेले ब्यक्तो गरनी क्रमा, मत नरकम जस्तो ठाउमा चाई बाचे कोछू, बसे कोछू, भन्ये जुन उटगार आउँच त्यस्तो बाट पनी था हुँच, मनले, प्रतेक बेख्टिको मनले त्यस्तो नरम्र अवस्था पनी भगे को हुँच अगी भने जस्ताई, राम्र अवस्था हारू पनी, सुख का अवस्था हारू पनी, आनन्द का अवस्था हारू पनी, अन्भव गरे को हुँच उन पर तेस्ते अवस्था को कुना ही थाउपनी छ भनेर जाई भन्ना खेरे अब त्यों न देखेको लाई विश्वास गर्दीना भन्न पाईंचा तेस्में कुनी ड्रीमट नहीं छाई तर भगवान बुद्धाले ती कुरार को अनुभव गरे रा ती कुरार को जानकारी ले रा व अबुधालाई यवड़ा विशेशन दिने चलांचा शर्बग्या शर्बग्या माने सबई प्रकार का ज्याटा सबई चीज को ज्याटा भनेवची वहाले था न पाउनी कुरार कही पनी छाई ना अब त्यस्तो भेक्टीले भन्नुभवय को कुरालाई बिना आधार को बि यह परंपरागत कुराहरू भए यसमा कुने नौलो कुरा छाईना अधी त्यादी भने दा हमरो मनमा लागना सक्छा तर मैली व्यभारी कुडाहरन अगी दें जड़ी जड़ी बेला हमरो मन प्रसन्न हुंच तेड़ी तेड़ी बेला हमले चाईँ स्वर्गिय आनंद अन्भव गर राखे का हुंच रो दैविय आनंद जाईँ हमले भगी राखे का हुंच दिव्य अभस्थालाई हमले अन्भव गर राखे का हुंच रो जब जब हमी दुखित हुंच जब जब हमरो मन जाईँ दुरभाबनाले ग्रस्त हुंच कसलाई भनींच? तिंता कॉराव मात्रे उन्यर students interact can have children this मैठीन तरमęd और वाम भचा उत्पादन गरनी। यह तिंता मात्ते कॉरा हरuna सक्चन तिंता कॉरा अब भयकिक उन्यर्की तिरियेक वनीड पहनीं o भनीगों उसको जीवन पसु टुल्ले छा भने राजाई, हमिले साहित्य हर्मा पनी पाउंचाऊंँ, मानिसर ले भनेको पनी पाउंचाऊंँ तसर्दर्शक महान भावरो, ये शरी मानिस भहिकन पनी, जब उसको सोच चाई बडलिये रा पसु टुल्ले हुँचा तब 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 मानिस ले पनी पसु भनेर संग्या दीजा महनिपची अब ये रनुस्ट यो मानिस हरुको यो जुन जीवन संतति हो, हम्रो जीवन प्रभाहा हो तुछो बारे में पनी माहले प्रतिते संभूण पाद में है हमले जान कारे घर आको थिए प्रतेक पटक हमी जनमी राहे का चाओं, प्रतेक पटक मृत्य बढ़ा है राखे आगा चाओं पोर साल को मानि अहले करती फार्क भाई सकी हूं और ऐसे भीगट मा जान रहे जान रहे गार्दा हीरी हम इतिहास के सथा हमा को ख़बात जन्मीना हीरी स्यानो शीशुको रूप मा जन्मेदा का थियुं तेही शिशु हुरकन रही बढ़ रहे आयरा अहले यो उमेर मा यो अभस्ताम मा आय पगयों बने प्रत्यक छेन मृतिव होंड़ेचा अब त्यो मृतिव भायरा जन्मी दाखेड़ी अध़ आम्रो चित्त संतती चाई चित्त प्रभाह चाई फरक भायरा आमी ले नरामरो दुरभावना राखेड़ा पशु तुल्ले विचार राखियों बने अगाड़ी को छेनत पशु नहीं भायरा जन्मी चाथा पशु कई अवस्था हमी बङी राखे काईजा हु नरकिय अनुभब खरली, प्रभाह चली राखेके अछा, प्रेट कु अबस्था प्रेट काई भणींचा जत्ती खाय पर न अगाउनी खाऊं खाऊं माते लागे रानी तेस्तलाई प्रेट भनींच यह सरी कुनीपणी प्राणी पशुपंछी बात चूट भाहर तो मनुश्य भाहर जन्मीने भने को देरे कम हुँँछ जब कि नारकी अवस्थामा पशुपंची को अबस्थामा रप्रेट को अबस्थामा जन्मिन्यारू तेहरे उँचा बनने कुरा गय को एपिशोड मा हमले चर्चा घर्यूं मैंले यहार को समय केहिली हैं अब येस पच्छी को सुत्र माँचा इवहाले के बननू उँचा दा येसलाय मैंले तिन्ता सुत्रला एकेचोटी बताउनी प्रयास गड़ राखे कुछू कारण केता बनना हिरी यो जस्तो आगी पशुपंची बात मृत्यू भायर नरकमा उटपन हुँचा योटा तेस पच्छी पशुपंची नहीं हुँचा दोस्रो रा प्रेटमा उणसक्छा तिस्रो तिन्ता सुत्रला एकेचोटी मेंले यो अंतरसंभंधित कुड़ा भायको कारण ले एकेचोटी बननी प्रयास गड़ेको थी तेस पच्छी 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 गिता में पेबल होतपन्न रंगे भायर होततों इते टेव लोग कर जर्णते हैं गिता मैं जन्मिय बुक्तामाय प्रावकाईम हो पेपन्न खेखियर करले हैं हम्रो मन बित्र, कहकास्ता भाबना हरू उतपन भगया बने रही तिपे रहिएरूं, लेखे रहिएरूं र दिन भाःदी को संख रहा गरी सके पछी एक्छी एननलाइसिस यहलै विसलेशन गरे रहे disappearूं कती पटक हमरा भावना हरू, हमरा विचार हरू रामरा भए, र कती विचार भावना हरू नरामरा भए, कती ले पसु पंचलाय प्रति निद्रीटो गर छा, कुन अवस्थामा हमिले नर्किय अवस्थालाई चाहिए अनभब गरेको तिया तिपेको छा रा कुन कति बये अवस्थामा चाहिए अरवा कति गटा अवस्थामा हमिले चाहिए प्रेट को जश्चो सुभाव हमिरो मनमा उटपन गरहें भनेर एक्षेटी आमें आफाईले परिछेन गरे रहेर न सक्छाू। रज निश्चित रूप मा यहां निवेदन गरना साहांचू। राम्रा भावना हरू, अरुलाई सहयोग गरने, अरुकुर दुखलाई चाहिए देखना न सके रहे तेलाई कसरी। तेहां वाटमा चाहिए उमकाउग भन्यवावना आऊंए तेसे हिए धेर ही नहीं कमाँचू। जबकि अरुप्रति रिष उटपना हुने। अफले भन्यवठकर जस्तों थेथा रिष उटपना हुने। कसे प्रति चाहिए दवेश उतपना हुने। कसे में बडला को भावना उत्पन हुने, कसे को चैंढ संपति देखेर दाहा हुने, कसे को उन्यति प्रगति देखेर चैंढ इर्षिय हुने दर्शक मानुबावर। इह सपय कुरार देड़ाय नहीं उनसाक्चा डेड़ाय है उनसाक्चा अब भनुस्त, दिन भहरी को इसाब मात ये ती राम्रा कुरारो ठोरे रा नराम्रा कुरा धेर ही बहाय पछे हमिले बर्शं सम्म, बर्श को 35 छेथी खुरे अब ले चाई इसाब किताब लगोंडा हेर ता हमिले विचार गरे का आम रो मन मा उठपन विह का विचार रारू। कथी प्रतिशत राम्रा छन रो कथी प्रतिशत नराम्रा छन अब हमीले विचार गरू और यही त्यो नराम्रा विचार हरू यो जीवन मा छाव बने यही चित्त लियार यही मन लियार चाई यहां बड़ चाई चूट भाय पछी अरको जन्मा तापनेले पत्याँवनूस, नपत्याँवनूस, माननूस, नमानूसелей. जवसंमा कारण होन्छा तयो पुनर जन्मा बहल जोड़ी चोड़ै. ते नराम्रो भावना लिए रखो जनम होनी बनेकु मा उल्ली रवर गतिपाव्ला भनेकु आ संभाव ना संभाव ना ही कमूर हों पशु पच्छी अरुम पट अराय आया अर शिवा गरनी अरुको भ फर्लो होने होने को संभाव नाया है और तेस्तो अभस्था बाट गुज्रे का प्राणी हरू तेहां बाट राम्रो अभस्था मा उल्ले चाहिं पुनर जन्मा लेला भनेर तो आमले स्वत्ना तो देरेने गाहरू छा। तर पनी पहिले पहिले गरेका कि राम्रा कुशर कर्म हरको कारण ले उनिहरू बाइचांस देरे कम अभसर मिलचा कि उनिहरू मनुशिय भहरा जन्मान सक्छा और देवलोक मा उपना सक्छा। यही कुराया भागवान बुद्दली भन्नुभा कहो। और अरको सुत्र मा आमी के पाउंचांता योता पोशु पंचि भाट देवलोक मा उपना हुनी अध्वा मनुशिय भन्नुभा उनवा। अब फेरी अरको सुत्र मा आमाले के पाउंचालिस चालिस एक चालिस प्रेट योनी भाट चूट भाएर मनुशिय भाग मा जन्मानी कम छा। जबकी तिन्यारू किता प्रेट नहीं हुना भायर जान्मीनचा, किता पशुपंछी नहीं भायर जान्मीनचा, किता नरकमा उत्पन्नुचा बनेर एसरी बन्दभार कोछा रहा यहार लाई अरकुपन योटा उड़ारन देंचु 42-, 43-, 44-4 नम्मर सुत्र, शोट्र ईसमा के Vhenyaकुछा प्रेट यहनि भाट चूट भायर देवलोकमा जन्मनेरों होँचा जबकी प्रेट नहीं भायर जन्मीनचे, पशुपंची नहीं भायर जन्मीने रर नरकमा जन्मनेरों होँचा बनेरा बुढले बन clinics खाओँचा अब यो अगी देखी अईले सम्म को यो जुन शूत्र को चर्चा गरिम, तेसमा हमिले तेरे कुराको संदेश पहुँचाओं, कस्तो ता भन्ना हिरी, एक्टमाईले अगी यहाला निवेदन गरिम, यो प्रेट लोक को, यो नरक को कुरा, देव लोक को कुराहरू, कसले देख प्रस्नामा न अल जीने हुआ भने, कमसे हम्जे पशुपंची तो हमी देखेगाँ छू, कीत पटंगों तो देखेगाँ छू, येल्दा आता हमी मानना सक्षू, रा अगी भने जस्ते ही, त्यो कीत पटंग पशुपंची अग्ले धार्मका खुडाहरू, धार्मका चेट अब उनिहारको गति, पविश्य कस्तो उन्छा भनेबची, जस्तो स्वचिन्छा तेसी जन्मीन्छा अब यानिरी, बुद्ध को उपदेश, बुद्ध को शिच्छाले जाएं के बननों खोजेको छाओ, के सेंदेश दिनों खोजेको छाओ, अब तेस विशेमां हमी विश्ले संतिर जाँवाली काथी भगान बुद्ध ले, इस सबई कुराहरू गर्णू परेको कारण के होला मायनी सरुलाए, प्राणी हरुलाए, तरसानों को लागी होकी अठवा, मैं ले इस सबई कुराहरू बटाया परची मा चाहिं सुपेरियर उन्चू भनेर त्यों हिशावले भन्नू भागो होकी अठवा, कसाई ले पनेको छाईने तेसकारण मा भन्चू भनेर, मा चाहिं अग्रा हुन सक्छू मा पहिलो बक्टावन सक्छू बनेर भन्नू भागो होकी तेस्टों पने हमिले लाग न सक्छा तर ये कुने ही पने कुराहरू ही ना, दर्सक मानवा भरू वहां ले भुद्धतो प्राप्ट गर्नू भो, तेवन्दागी वहां राजकुमार सिदार्थ थी हुनुन धियो और त्यों सिदार्थ जसले दर्वार को सुख सुविदामा हुर्किन पाया का थिये तर आम मानिसको डुख देखेरा जन्मनु पर्ने, विरामी हुनु पर्ने, मर्नु पर्ने, बुडाबुडी हुनु पर्ने जुन कुराहरु वहां ले छाइए देखनु पर त्यों तेस बा उम्किनो पाउनी अठवा, तेस बात चाहिए मुक्टी पाउनी छाहिए, के ही उपाया चकी वहां ले खोजी गरे रहा, बुढ़टो ज्ञान प्राप्ट गरे रहा, ती सबीका कुराहरू, सबीका निराकरन का कुराहरू पतालागुन भाग हो, तेसे लाई बुढ़ी ज्ञान भने रहा भनियो, दर्शक मान भावरू, एदी वहां लाई चाहिए त्यो विशे मा जानन उर्शुक्ता थियो रहा जानी लिनु भाए बने, जानी सके पची चुपल आयर माते बस्नु भाए को भाए हों थियो नि, वहां ले कसे ले के इता पहनी वाला थिये न, तो पहले बुढ़टो प्राप्ट गरूमो, आमले जाए किन न बाढ़े को, वहां ले जानी जानी देव लोका भए, ब्रह्म लोका भए, र दुरगति नर्ग का भए, सब यी कुरा वहां ले जानी शकनु भाए पची तेसका कारण हरु पनी वहां ले पटलाउन भो चत्वारे सत्ति मा यहां ले सुनु भागो छा, कुने कुरा को कारण छा, तेव कारण अठावन पनी शकिन चार, उपाय पनी छा मने जस्तेई, वाले यो सत्तो प्राणी, प्राणी मार्ते है ना बटा सत्तो प्राणी मानिस मार्ते है ना तेसमा सब सत्तो प्राणी हरुको दुखको कारण पनी माले, दुखको कारण पनी देखनु भो तियो डुख़ हटाउने सक्षा भनने पनी महाले चाइं, प्योपाउने पनी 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 पन शिच्छा बाननलाई पठाउनुबो, आफुपनी लाउनुबो, वहाले दैनी 24 घंटा मद्दे 22 घंटा सम्म वाले चाहिए धार्मकु कुराहरू शिकाउनुबो, शिर्फ ड्री घंटा वाले आरामलीनुबो उन्थियो, यो आफनु जीवन को, बाकी जीवन को 45 बर्स सम्म यसरी निरंदर रूपमा यसतो शिक्ठे अरू कीन बाढेर हिनु बहता। सत्व प्राणिहर को दुखह देखे रा, उनी हरू प्रति करुना जागे रा, उनी हरू प्रति मैत्री भाव राखे रा, ए सत्व प्राणिहरू संग्सार को शिठीटी यसतो छा, भया वह छा, यस अरु प्रानी प्रती दया, मया, ममता राखेर भन्य सकनेсят sąगे धर्मगूरात safety. नहीं छन्र विश्वमा, दर्शकमान बावरू, ये सरी वहां ले चाहिं जुन करूना देखा रहा चाहिं, येस्टो इस्टो छाहिं, भनेर बस्तु स्टीरी बटाउनु भाग हो, वहां ले कसे ले तर्शाउन तेस्टो भन्नु भाग हो ही ना, अठवा आफु सुपेरियर ह प्राणी हरू बटाउनु नर्रम्र काम गरेर तेस्टो नारकी अवस्था भाग्नन परोस्य पसूपंछी कीठ पटंग भायर जन्मन न परोस्य प्रेट भायर जहीली पनी असन्तुस्टि भायर चाहिं बास्य न परोस्यार सके शमा उच्चत जीवन काई प्राप्ट गरोस भूदा हुदा यो डुख बात नितांत अलग अबस्ता असलाई निर्वान बनेर बने बनेईो मुक्थी मुक्षे बनेर बने बने तयो अबस्ता प्राप्ट गरोस बने चाहना आले वाने चाहिन इसबी कुरार बन्न भागो dreska मान भावरो वहालाई महाकारुनिको नाठो भनेर चाहिए योटा बिशेशन दिने गरेको चा मने महाकारुनिको करुना राखनमा पनी महा करुना बान मित्रमा पनी महान कल्यान मित्र भनेर चाहिए वहालाई भनेर चाहिए वहालाई भनेर को चाहिए इर येस्ते ही कुरा हरू, प्रमानित के गरेको छा, उहाले पक्काई पनी मानिस हरू, सत्टो प्राणी हरू, दुखपावला, त्यों दुखपानी फेरी एक दिन को, दुई दिन को, दुई चार बर्षक होई ना, कल्पाउं कल्पसम्मा, हजारों बर्षक सम्मा चार बर्षक बुष्पा प्रणियोगी में दुखपorous द्रशक मान भावरू, इस्ता's को, पहक marked है कुराहरू बात है यो तरशक मान भावरू यो बद्ध को, सतर्क नहीं को देता है तर संयोग अठवा हमरो भाग्य भन्नू परला, उहांले भन्न ख़जनू भयको कुरालाई, सही रूपमा हमिले चाही आत्मसाथ गरे रा, सही रूपमा तेलाई बुझे रा, ती नराम्रा कुराहरो बाता हमी बसन सक्यों भने, त्यो जस्तो राम्रो उपलबरी के हुना सकला हमीले बिविन प्येशा अभ्यवसाया गरे रा कमाऊं चाहूं, बिविन प्रकार का पहुटी कुछ भीडाहरो बढ़ाऊं चाहूं, बृदी कर चाहूं, तेस बाट संपन्न पनी हुन चाहूं, तर कतिन जेलू, नमरे सममा ते हो, मरे पचित सब चोरे जानू पर ने हो, न अजम मरे भायर बसने तो कोई पनी चाही ना, बनाले ती सबई कुराहरो भायर पनी मानी सरको गनतव्य, अलगई बाकी छहाई, तिमी यहां बाट गईर अरको एस्टो एस्टो अबस्थामा चाहें पूग न सक्छाऊ, रा एदी न पूग ने हो भने, तेहां बाट चाहें बुग गरव भने रवारे, शिकाउनू भागवो छा, क्ये शिकाउनू भागवो छादा? सब पापस्ञ अकरनं कुशलश उपसंपदा, पापकर्म हरू, नरामरा दुष कर्म हरू, कुर्णै पनी नगर्नू, औरू कुशल कर्म हरू, रामरा काम हरू, सक्के जक्ती कुसलस्य उपसं पड़ा, तेलाई संचे गर, तेसमा थपनु के भायता, सचित्त परियो नपनं, यो चित्त लाई निर्मल गर, यही बुद्ध हरुको शिक्छा हो, यही तंग बुद्धान सासनं, पनिमिच जुन-जुन व्यक्टी हरु बुद्ध बन्नु हुँँच, वाह बंगरहा गर्णु रच्चित्त लाई सुद्ध बन्नु, पस यही तिन्ता हो, दर्शकमान बाबरु, बुद्ध अहिले हमिले, बर्तमा नवस्थामा, चिनेको, जानेको, बुजेको, बढ़ेको बनेको, गवटम बुद्ध, त्यो भन्ना अगाडी, कति बुद्ध हरु उ पाइँ छा, त्यो अठाईच बुद्ध बन्ना अगाडी तो अजा कति बुद्ध उत्पन्न भाई सके, भाई सके, पभिशेमा कति हुँचन, हुँचन, तर ती सब बुद्ध हरुको योटाई सिच्च इतिन्ता कुरा हरु, और इतिन्ता कुरा हरुले चाहिं, बत आयर, प्रानिहर ला चाहिं, सतर की किनगारों नों भोता, बंदा हिरी प्रानिहर ले डुखन पाऊं। उनिहर को जीबन धिहराई लामो नहूं, ये संग्सार को यात्रा उनिहले चोट्याउं, और निर्वान को स्थाई संती को सुखभोगर्न सकुण, भन्य पभित्र उद्धे आजलाई मैं यहीं बिदावन चाहांचु ध्यानपुर्वक घेर दिनु भयकुमा यहां लए धेर धेर धनिबाद रभ बोड़ी टेलिविजन लए पिनी धनिबाद दिन दाई मैं बिदावन चाहांचु भवतु सब्वमांगालं। यहांचु लगका रभ लगका बुड़न दी और दिन दाई में बिदावन। कि समय दो देन सकता है। झाल झाल